How does smoking affect your body for fat loss and muscle building? What's up my YouTube family, welcome back to my channel, this is Nikhil Agrawal. आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि smoke करना, smoking जो होता है, वो fat loss के लिए, muscle building के लिए, या अगर आपको कुछ गोल नहीं भी है, तो भी वो हमारे body में कैसे harm करता है. आप लोग सुने भी हो कि smoke करना is not good for health, राइट, बट आज मैं आप लोग को detail में बताता हूँ कि यह क्यों actual में harmful होता है हमारे body के लिए. देखिए, smoking में, मतलब cigarette में एक ऐसा ingredients होता है, एक ऐसा drugs होता है, जिसको हम बोलता है nicotine. निकोटीन जो एक ऐसा चीज होता है, वो एक drugs है, और जब हम intake करते हैं, मतलब smoke करते हैं, तो हमारे body में वो nicotine जाता है, और जब वो nicotine हमारे body में जाता है, तो यह क्या करता है, एक chain बना देता है हमारे body के अंदर में. और जब वो chain बना देता है, तो उसका nicotine का असर उस chain में रहता है, जब उस chain में nicotine का असर कम हो जाता है, या खतम हो जाता है, तो वो जो chain है ना, वो फिर से demand करते है, कि फिर से तुम smoke करो और nicotine डालो, तो इसलिए जो होता है एक आदमी जब initially start करता है smoke करना तो वो धिरे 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 gradually उसका बढ़ते जाता है, कभी किसी का कम नहीं होता है, वो बढ़ते जाता है और बढ़ते बढ़ते इस हद तक चले जाते हैं कि एक दिन में जो है एक एक दो डबबा cigarette तक लोग पी लेते हैं देखिए, पहले मैं आप लोगों को उन category वाले लोगों के लिए बताता हूँ, जो fitness में या sports में मतलब बहुत जाद एक्टिव रहते हैं, देखिए, हम जब smoking करते हैं, तो वो क्या करता है, हमारा stamina को, हमारा endurance level को वो कम कर देता है, जिसके वज़े से हम कोई भी physical activity करते हैं, चाहे field में अगर हम कोई sports खेल रहे हैं, या gym में अगर हम लोग कोई workout कर रहे हैं, particular कोई exercise में हम लोग सोच के रखे हैं, कि हमको इस set में हमको 10 से 15 repetition रखना है, तो उस जगह में 10 से 15 repetition आप लोग नहीं लगा सकते हैं, 8 से 9 repetition ही बस आप लगा सकते हैं, उसके बाद क्या होगा आप लोग को oxygen लेने में problem होगा, और जब आप oxygen लेने में आपको problem होगा, तो आपके lungs में उतना ज्यादा pressure पड़ेगा, जिसके वज़े से आप high repetition नहीं लगा सकते, चाहे आप जितना भी आपका mind setup बना के रखे होगे कि नहीं मेरे को मार नहीं है, 10 से 15 repetition तब भी वो चीज नहीं जाएगा, क्योंकि 8 से 9 repetition आप जैसी मार लोगे ना, उसके बाद आपका सांस भरने लग जाएगा, ऐसा लगा कि नहीं हो पाएगा, तो वो इसलिए हो रहा है क्योंकि आपका body, actual पर उतना oxygen नहीं बना पा रहा है, और वैसे भी देखिए, जो इंसान smoke करता है, वो 30% oxygen नहीं बना पाता है अपने body में, as compared to, जो cigarette ये smoke नहीं करता है, और अगर आप लोग उतना प्रापर तरीके से oxygen नहीं ले पा रहे हो आपके body में, तो क्या होता है, आपको muscles डेवलप नहीं करेगा, क्योंकि muscles तभी develop करता है, जब आपके body में और आपके muscles के बीच में जो है न तो उतना ही अच्छा आपका blood flow रहेगा आपके body में, और जब आपका blood flow प्रापर रहेगा, तो आपका muscles का जो fiber होता है न, उसमें उतना ज्यादा contract करेगा, जो blood flow रहता है, और जब वो muscles fiber में, अगर वो जब blood flow contract करता है न, तो वो हमारा body को, हमारा muscles को develop करने के लिए help करता ह तो सबसे पहले आप break तो यहीं पे कर दिये, smoke करके, मतलब cigarette पी के, कि आप अपने body को उता जल्दी से grow नहीं कर पा रहे है, क्योंकि कई लोग ऐसे बोलते है, या इतने time से ये कर रहा हूँ, इतना maintain कर रहा हूँ, बट फिर भी मेरा body में वो result नहीं दिख रहा है, growth नहीं द होलते हैं, ठीक है, हम जब smoke करते हैं, चाय वो male category में हो या female category में हो, दोनु का जो hormones होना वो नीचे गिर जाता है, जब यह चीज नीचे गिर जाता है, तो ना तो आप fat loss कर सकते हो, ना तो आप muscle build कर सकते हो, और सबसे वड़ी बात यह है कि आपका skin भी खराब होने लग जा जल्दी से आपको घुसा आएगा, आपका बाल जढ़ना चालू हो जाएगा, यह सारी चीजे होती है, जब आपका hormones कम हो जाता है, और आपका strength भी जो होता है, काफी कम हो जाएगा, जैसे अगर आप आज अगर 100 kg लिफ्ट कर रहे हो, तो अगर आप smoke करना चालू करते हो, तो 10 दिन बाद, 15 दिन बाद आप फुद result देखोगे, कि वो जो है न, धीरे-धीर आप उतना weight नहीं उठा पा रहे हो, लेकिन फिर आप 15 दिन बाद अगर आप smoke करना कम कर देते हो, तो वो धीरे-धीरे-धीरे जो हैन, आपका nicotine पूरा बाहर निकल जाता है, एक दम से खत है, बट फिर भी अगर आप पूरे दिन भर में या दो दिन में सिर्फ एक बार smoke करते हो, एक cigarette बस लेते हो, तो वो क्या होगा न, आपका nicotine उत्रा जादा सरीर में नहीं जाएगा, जिसके वज़े से जो हैना, आप repetition जो हैना, 8 से 10 तक ही लगा पाओगे, उससे जादा नही नहीं लगा पाओगे, तो इस बेटर कि आप उस चीज को stop भी कर दीजे, बंद कर दीजे, और जो दूसरा केटेगरी है, वो उन लोगों के लिए जो physical activity नहीं करते हैं, या कोई work out नहीं करते हैं, किसी sports में वो लोग involved नहीं रहते हैं, देखिए, आपका इसमें कोई गोल त बट, आपके अंदर भी तो वोई lungs, kidney, liver, सारी चीजे वही होती है, जो sports वाले होते हैं, अगर आप smoke करते हो, तो at the end आपके lungs पर जाके वो, मतलब affect कर रहा है, नुकसान हो रहा है आपको कहीं ना कहीं, अगर आपका lungs में अगर वो खराब हो जाता है, या उसमें affect करता है, त तो obviously बात है, आपको oxygen लेने में बहुत जादा तकलीफ होगी, आप उतना speedily उतना proper तरीके से oxygen नहीं ले पाओगे, even आपको एक बात बता दूँ, अगर आप smoke करते हो, बहुत जादा, जैसे बोलते हैं, हम लोग को cancer हो जाता है, तो अलग-अलग category में भी cancer होता है, तो अगर भी तुमारे सरी के लिए खराब है, तो यार वो possible नहीं है उनके लिए, मैं समझता हूं वो चीज, लेकिन अगर आप कोसिस करोगे और चाहोगे कि नहीं, यार मेरे लिए ये खराब करता है, मेरे को इसको धिरे-धिरे कम करना है, तो आप समा उसको धिरे-धिरे-धिरे तो आप उसको जोड़ लीजे कितना हो रहा है, तो इतना पैसा सेविंग कर सकते हो, तो आप देखिए, इसमोक अगर करते हैं, तो बहुत सारी नुकसान है, अगर लेकिन अगर आप समोक नहीं करते हो, तो आपके लिए फायदा ही फायदा कुछ उसमें नुकसान नहीं है, वो दुआ आप भी इनहीं कर रहे हो, अगर आप इनहीं कर रहे हो, अगर आप इनहीं कर रहे हो, अगर आप उस दुआ को इनहीं कर रहे हो, तो वो भी आपके लिए नुकसान है, तो इसलिए अगर आप इनहीं पीते हो, तो आप हमेशा उन लोगों से दूर रहे हो, जो जो सिगरेट पीता है, at the time, वो लोग जब सिगरेट पीते हैं, तब उनसे आप थोड़ा उस समय दूर रहो, ताकि आपके अंदर वो इसमेल ना जाए, आपके बॉड़ी के अंदर, होप सो, आप लोगों को मैं यहाँ समझा पाया हुँगा, कि स्मोक करने के क्या-क्या नुखसान होते हैं, अगर आप लोगको मेरा वीडियो अच्छा लागा, आप लोगको मैं अगर कुछ इन्फोर्मेशन दे पाया है, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को स से आपको आने वाले मेरे हर नहीं वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहेगी एनिवेश टेक्या गाइज आल लव यू आल बाबाई